गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में पुलकेशिन द्वितीय की उपलब्धियों एवं उसकी विजयों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा छात्रों, पुलकेशिन सेकंड के बारे में, में हमने दो तीन वीडियो पहले भी बनाए हैं और पुलकेशिन द्वितीय ये इतिहास का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। एग्जाम में कई बार इससे संबंधित क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो चालुक्यों का जो प्रसिद्ध शासक था, जो सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था, जो बादामी के चालुक्यों का, वह था पुलकेशिन सेकंड। ये है बादामी के चालुक्यों का चौथा शासक था। और ये जो वीडियो है ये पुलकेशिन सेकंड का लास्ट वीडियो है। तो देखिएगा, इसमें हमने उसकी उपलब्धियों और विजयों के बारे में अच्छे से डिटेल में बताया है। तो देखिएगा, चालुक्यों के बारे में भी हमने आपको पहले बताया है, एक बार फिर से आपको बता देते हैं ताकि आप इस वीडियो को भी उससे लिंक कर सके, कनेक्ट कर सके, आपको ये वीडियो समझ में आएगा। तो देखिएगा, जो चालुक्य राजवंश है ये दक्षिण भारत का महत्वपूर्ण राजवंश था। और जो चालुक्य है ये जैसे कि आपका कर्नाटक है, महाराष्ट्र है, इधर इनका शासन, इनका साम्राज्य था। और जो चालुक्य हैं इनकी तीन शाखाएं थी, वातापी या बादामी के चालुक्य और वेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य। तो जो वेंगी के चालुक्य हैं ये पूर्वी चालुक्य थे और जो कल्याणी के चालुक्य पश्चिमी चालुक्य थे और जो वातापी के चालुक्य हैं ये, अब देखिएगा जो ये आपके बादामी के चालुक्य हैं इनका जो संस्थापक था वो था पुलकेशिन प्रथम। ठीक है, फिर पुलकेशिन प्रथम है, इसके इसका बेटा था कीर्तिवर्मन प्रथम और कीर्तिवर्मन प्रथम है, इसके तीन बेटे थे। पुलकेशिन सेकंड जो सबसे बड़ा बेटा था। और क्या होता है कि जो आपका कीर्तिवर्मन प्रथम है इसकी मृत्यु के समय तीनों ही अल्पवयस्क थे, अतः उसका छोटा भाई मंगलेश है वह राजगद्दी पे बैठता है और जो मंगलेश है वो भी साम्राज्य का विस्तार करता है। और जब पुलकेशिन सेकंड बड़ा होता है तो मंगलेश से वो बोलता है कि भाई अब मुझे राज चाहिए, लेकिन मंगलेश उसको राज देता नहीं है, वो अपने बेटे को राजा बनाना चाहता है। तो मंगलेश और पुलकेशिन सेकंड के बीच युद्ध होता है, युद्ध में मंगलेश हारता है और मारा जाता है। फिर पुलकेशिन सेकंड है ये शासक बनता है जो 610 से 642 ईस्वी तक चालुक्य राजगद्दी पे रहता है और अपने साम्राज्य का विस्तार करता है। और उत्तर में वर्धन वंश के शासक हर्षवर्धन को हराता है और दक्षिण में जो पल्लव राजवंश था उसके महेंद्रवर्मन प्रथम को हराता है। और लास्ट में क्या होता है कि 642 ईस्वी में ये जो आपका महेंद्रवर्मन प्रथम का बेटा था नरसिंहवर्मन प्रथम, उससे ये हारता है और मारा जाता है। ठीक है, तो देखिएगा इन्हीं सब बातों के बारे में हम पढ़ेंगे। तो चलिए पढ़ते हैं पुलकेशिन द्वितीय की उपलब्धियां तथा विजय।
पुलकेशिन द्वितीय की उपलब्धियों का विवरण हमें एहोल लेख से प्राप्त होता है। तो देखिएगा, एहोल लेख के बारे में हमने आपको पहले बताया था और जैसे कि एहोल जो लेख है यह है कर्नाटक में स्थित है और जो एहोल प्रशस्ति है ये पुलकेशिन सेकंड के बारे में लिखी गई है और प्रशस्ति का मतलब ही क्या होता है, गुणों के बारे में बताना। तो पहले के शासक क्या होते थे, वो अपने गुणों की प्रशंसा करवाते थे और जो उनके जो दरबारी विद्वान होते थे उनसे कहीं ना कहीं अपने बारे में लिखवा देते थे। तो ऐसा ही पुलकेशिन सेकंड ने किया था, जो जिसका नाम है एहोल प्रशस्ति, और इससे चालुक्य वंश के बारे में जानकारी हम लोगों को प्राप्त होती है। और एहोल जो अभिलेख है इसके रचयिता रवि कीर्ति थे, जो जैन विद्वान थे, और ये संस्कृत भाषा में लिखा गया है। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं। तो एहोल लेख के बारे में भी हमने आपको पहले पढ़ाया है, आप पहले वाले वीडियो को देखिएगा। एहोल लेख एक प्रशस्ति के रूप में है, ठीक है। सर्वप्रथम पुलकेशिन ने भीमरथी नदी के उत्तर में आपाइक को परास्त किया तथा उसके सहयोगी गोविंद को अपनी ओर मिला लिया। ये दोनों दक्षिणी महाराष्ट्र के स्थानीय शासक थे, ठीक है, जिन्होंने तत्कालीन परिस्थिति का लाभ उठाकर अपनी शक्ति आजमाने का प्रयास किया था। इन दोनों को परास्त कर पुलकेशिन द्वितीय ने राजधानी में अपनी स्थिति मजबूत कर ली। इसके बाद उसने अपना विजय अभियान प्रारंभ किया, ठीक है। अब देखिएगा पुलकेशिन द्वितीय की जो विजय है वो कौन कौन सी थी, जो महत्वपूर्ण विजय। तो सबसे पहली विजय थी कदम्ब राज्य की विजय। पुलकेशिन का सबसे पहले कदम्बों के साथ संघर्ष हुआ। कदम्बों के राज्य पर कीर्तिवर्मन के समय में ही चालुक्यों का अधिकार हो गया था। तो जो कीर्तिवर्मन प्रथम है, जो कौन था, इसका पुलकेशिन द्वितीय का पिता, तो उसके समय से ही कदम्बों के राज्य पर चालुक्यों का अधिकार था। ऐसा प्रतीत होता है कि मंगलेश तथा पुलकेशिन के बीच हुए गृह युद्ध से, गृह युद्ध मतलब आपसी जो लड़ाई झगड़ा होता है और जो अपने जो लोग होते हैं, जैसे कि ये दोनों चाचा भतीजे थे, इन दोनों में युद्ध छिड़ गया था गद्दी को लेके, तो ये हुआ गृह युद्ध। तो इन दोनों के बीच हुए गृह युद्ध से चालुक्य राज्य में जो राजनीतिक अव्यवस्था फैली उसका लाभ उठाते हुए कदम्बों ने अपने को चालुक्यों की अधीनता से मुक्त कर दिया था, ठीक है। अतः पुलकेशिन ने कदम्बों पर आक्रमण कर उसकी सेना ने बनवासी नगर को घेर लिया। एहोल लेख से पता चलता है कि बनवासी को ध्वस्त इसने कर दिया था। तो देखिएगा जब गृह युद्ध हुआ था तो इन कदम्बों ने इसके मतलब फायदा उठाया और फिर अपने आप को मुक्त कर लिया था चालुक्यों से। फिर पुलकेशिन आता है और कदम्बों पर आक्रमण करता है और उनके नगर बनवासी को घेर लेता है और इन सब बातों का पता हमें एहोल अभिलेख से मिलता है।
लेख में इस घटना का काव्यात्मक विवरण प्रस्तुत करते हुए लिखा गया है कि बनवासी का वैभव इंद्रपुरी के समान था और वर्धा नदी की ऊंचे तरंगों पर कूदते हंसों की मेखला उसकी शोभा बढ़ाती थी। जब पुलकेशिन की सेना रूपी समुद्र द्वारा चारों ओर से घेरा गया तो बनवासी का भूमि दुर्ग समुद्र में एक टापू की भांति दिखाई देने लगा। तो ये एक काव्यात्मक विवरण किया गया है ऐहोल प्रशस्ति में, जिसको हम पढ़ते हैं और जानकारी प्राप्त करते हैं। इस प्रकार यह अभिमान पूर्णतया सफल रहा, अभियान पूर्णतया सफल रहा तथा कदम राज्य पर पुलकेशिन का अधिकार हो गया। ये बात इस तथ्य से भी सिद्ध हो जाती है कि इस समय के आसपास कदम्ब वंश के शासक इतिहास से ओझल हो जाते हैं, यानी वहां से वो हट जाते हैं। कदम्ब राज्य की स्वतंत्रता का अंत हुआ तथा इसे चालुक्य राज्य में मिला लिया गया। पुलकेशिन ने कदम्ब राज्य को अपने सामंतों आलूपों तथा सेंद्रकों में बांट दिया। इसके सामंत थे आलूप और सेंद्रक, उन, उनके हवाले कर दिया था कदम्ब राज्य को, ठीक है। तो ये तो, ये तो था कदम्ब विजय। अब देखिएगा आलूप और गंग राज्य की विजय। कदम्ब राज्य को जीतने के बाद पुलकेशिन ने आलूपों एवं गंगों के विरुद्ध अभियान किया। ऐहोल लेख के अनुसार उसने आलूपों तथा गंगों को अपनी आसन सेवा का अमृतपान कराया था। आलूप दक्षिणी कन्नड़ जिले में शासन करते थे। गंगों से तात्पर्य तलकाड के पश्चिमी गंगों से है, जिनका राज्य गंगवाड़ी नाम से जाना जाता है। आलूप कदम्बों के सामंत थे तथा कदम्बों की पराजय के बाद उन्होंने पुलकेशिन की दीनता भी स्वीकार कर ली। पराजित आलूप शासक कुंद वर्मन कुंद वरम रस था। इसके बाद पुलकेशिन ने गंग नरेश दुर्विनीत को भी अपनी दीनता मानने के लिए मजबूर कर दिया। उसने अपनी पुत्री का विवाह भी पुलकेशिन के साथ कर दिया था, ठीक है। अब देखिएगा कोंकण प्रदेश की विजय। आलूप तथा गंगों को जीतने के बाद पुलकेशिन ने कोंकण प्रदेश पर आक्रमण किया। यहाँ मौर्यों का शासन था, वे बड़ी आसानी से परास्त कर दिए गए। उसके बाद पुलकेशिन ने उनकी राजधानी पुरी अर्थात धारापुरी, जिसे पश्चिमी समुद्र की लक्ष्मी कहा गया है, के ऊपर सैकड़ों नौकाओं के साथ आक्रमण किया। ये लेख में कहा गया है कि ये नौकाएं मदमस्त हाथियों की भांति दिखाई दे रही थी। पुरी की पहचान बंबई के समीप एलिफेंटा द्वीप पर स्थित धारापुरी से की जाती है। यह उस समय का प्रसिद्ध समुद्री बंदरगाह था। पुलकेशिन ने वहां अपना अधिकार कर लिया था, ठीक है। लाट, मालवा तथा गुर्जर प्रदेश की विजय। ऐहोल लेख से पता चलता है कि पुलकेशिन ने लाट, मालवा, गुर्जर प्रदेशों को भी जीत लिया था। लाट राज्य दक्षिणी गुजरात में स्थित था। इसकी राजधानी नवसारिका में थी। वहां अधिकार करने के बाद पुलकेशिन ने अपने वंश के किसी व्यक्ति को लाट का प्रदेश का शासक नियुक्त कर दिया था। ऐहोल लेख मालवा को भी पुलकेशिन के अधीन मानता है, किंतु नीलकंठ शास्त्री इसे स्वीकार नहीं करते। उनके अनुसार इस बात का कोई प्रमाण नहीं है कि मालवा कभी पुलकेशिन के अधीन था।
गुर्जर बड़ोच के गुर्जरों से संबंधित थे, जिनका राज्य किम तथा माही नदियों के बीच स्थित था। इस विजय के परिणाम स्वरूप पुलकेशिन सेकंड के साम्राज्य की जो उत्तरी सीमा है वो माही नदी तक जा पहुँची थी, ठीक है। अब देखिएगा हमने जो पहले वाले जो भी विजय पढ़ी है वो मैंने ओनली आपको इसलिए बताया कि आपको भाई जानकारी होनी चाहिए, लेकिन एग्जाम की दृष्टि से वो इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। एग्जाम की दृष्टि से तो जो पुलकेशिन सेकंड का इनके साथ हर्ष के साथ जो युद्ध हुआ था या फिर पल्लव चालुक्य जो संघर्ष हुआ था, ये इंपॉर्टेंट है, तो इनको आप अच्छे से देखिएगा। पहले भी हमने अलग अलग इनके वीडियो भी बनाए हैं, वो भी देखिएगा। और एक बार फिर से यहाँ देख लेते हैं हर्ष से पुलकेशिन द्वितीय का युद्ध। अब देखिए जो ये आपका चालुक्य राजवंश था, इसके उत्तर में हर्षवर्धन का राज्य था, जिसका संपूर्ण उत्तरी भारत पर अधिकार था और वो एक बहुत ही शक्तिशाली शासक था जो इतिहास में जाना भी जाता है। अब क्या होता है कि जो पुलकेशिन सेकंड है इसके और हर्षवर्धन के बीच में नर्मदा नदी के तट पर युद्ध होता है, जो 612 ईस्वी के लगभग लड़ा गया था और इस युद्ध में हर्ष हारता है। इस उपलक्ष्य में पुलकेशिन सेकंड दक्षिणापथेश्वर और परमेश्वर की उपाधि धारण करता है और ये हर्ष को हराता है, ठीक है। अब देखिएगा जिस समय पुलकेशिन द्वितीय दक्षिणापथ में अपनी शक्ति का विस्तार कर रहा था, उसी समय उत्तरी भारत में हर्षवर्धन अनेक राजाओं को हरा कर को जीत कर अपनी अधीनता में करने में व्यस्त था। हर्ष की विजयों के फलस्वरूप उसके राज्य की जो पश्चिमी सीमा वो नर्मदा नदी तक जा पहुँची। ऐसी स्थिति में दोनों नरेशों के बीच संघर्ष हो गया था, ठीक है। फलस्वरूप हर्ष और पुलकेशिन के बीच नर्मदा नदी के तट पर युद्ध हुआ, जिसमें हर्ष की पराजय हुई थी, ठीक है। अब देखिएगा त्रिमहाराष्ट्रों पर अधिकार, तो ऐहोल लेख के अनुसार पुलकेशिन द्वितीय ने त्रिमहाराष्ट्रकों पर अधिकार कर लिया था, जिसमें निन्यानवे हजार ग्राम थे। इस लेख के अनुसार उच्च कुलोत्पन्न गुणों से पूर्ण धर्म मार्ग से प्राप्त प्रभु शक्ति एवं उत्साह शक्ति से विभूषित इंद्र के समान पुलकेशिन ने निन्यानवे हजार गांवों वाले तीन महाराष्ट्रों का आधिपत्य प्राप्त कर लिया। सरकार महोदय के अनुसार तीन महाराष्ट्रों से तात्पर्य महाराष्ट्र, कोंकण तथा कर्नाटक के प्रदेशों से है। नीलकंठ शास्त्री के अनुसार ये ग्राम नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के बीच के भूभाग में फैले हुए थे, ठीक है। इन पे भी अधिकार किसका हो जाता है? पुलकेशिन सेकंड का। अब देखिएगा पूर्वी दक्कन की विजय। तीन महाराष्ट्रों पर अधिकार करने के बाद पुलकेशिन द्वितीय ने अपने छोटे भाई विष्णुवर्धन को युवराज बनाया तथा उसके ऊपर अपनी राजधानी का भार सौंप कर वह पूर्वी दक्षिण की विजय के लिए चल पड़ा।
सर्वप्रथम कौशल तथा कलिंग ने उसकी दीनता स्वीकार की। दक्षिणी कौशल तथा कलिंग के राजाओं के विषय में ज्यादा जानकारी तो प्राप्त नहीं होती है। पुलकेशिन के आक्रमण के समय दक्षिणी कौशल का राज्य पांड्य वंश के अधीन था। सरकार ने यहाँ के राजा का नाम बालार्जुन शिवगुप्त बताया है। कलिंग में इस समय गंग वंश की कोई शाखा शासन करती थी। उसके बाद पुलकेशिन की विजय सेना ने आंध्र प्रदेश में स्थित पिष्टपुर पर आक्रमण किया। यह स्थान वेंगी क्षेत्र में स्थित था। वहां उसने विष्णु कुंडिन वंश का शासन था। वहां विष्णु कुंडिन वंश का शासन था। कुणाल अर्थात कोलेर झील के तट पर एक बड़े मुकाबले के बाद उसने विष्णु कुंडिनों की शक्ति का विनाश किया और ये युद्ध इतना भयानक था कि ऐहोल लेख में कहा गया कि युद्ध में मारे गए सैनिकों के खून से झील का पानी लाल हो गया था। इस विजय के बाद पुलकेशिन द्वितीय ने कांची के पल्लवों के साथ संघर्ष किया। ठीक है, तो पल्लवों की राजधानी थी कांची। अब उनके साथ पुलकेशिन सेकंड का युद्ध होता है, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप देखिएगा पुलकेशिन द्वितीय पल्लवों के बीच संघर्ष। तो देखिएगा आंध्र प्रदेश के दक्षिण में पल्लवों का शक्तिशाली राज्य था। पल्लव वंश का शासन इस समय महेंद्र वर्मन प्रथम, जो 600 से 630 ईस्वी तक शासन किया था, जिसने उसके हाथों में था। पुलकेशिन द्वितीय की विजयनी सेना पल्लव राज्य में आगे बढ़ती हुई कांची से केवल पंद्रह मील उत्तर में स्थित पुल्लूर तक चली आई। उसका महेंद्र वर्मन प्रथम के साथ भीषण संघर्ष होता है और महेंद्र वर्मन है वो हार जाता है। वो अपनी राजधानी कांची को तो बचा लेता है, लेकिन कांची का जो उत्तरी प्रांत है उस पे चालुक्य नरेश पुलकेशिन सेकंड का अधिकार हो जाता है। अब देखिएगा पल्लव चालुक्य संघर्ष का प्रथम चरण क्या होता है। तो पल्लवों के साथ पुलकेशिन का प्रथम संघर्ष 630 ईस्वी में हुआ। इस विजय के बाद पुलकेशिन अपनी राजधानी वापस लौट जाता है। तो पुलकेशिन की राजधानी कहाँ थी? वातापी। राजधानी आकर पुलकेशिन ने अपने भाई विष्णुवर्धन को आंध्र प्रदेश का वायसराय बनाकर शासन करने के लिए वहां भेजा और वहां उसने पूर्वी चालुक्य वंश के शाखा की स्थापना की। तो पूर्वी चालुक्य वंश की शाखा कौन सी थी? वेंगी के चालुक्य शाखा, ठीक है, जिसने आंध्र प्रदेश पर 1070 ईस्वी तक शासन किया था। अब देखिएगा जो आपका ये है पल्लव चालुक्य संघर्ष का प्रथम चरण, जिसमें मतलब क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि भाई जिस समय पुलकेशिन सेकंड ने पल्लवों पर आक्रमण किया उस समय वहां का शासक कौन था? महेंद्र वर्मन प्रथम। और महेंद्र वर्मन प्रथम के बारे में महत्वपूर्ण बात यह है कि इसके दर, दरबार में जो संत अप्पर और विद्वान भारवी हैं ये रहते थे और इसने मत विलास प्रहसन नामक एक व्यंग्य नाटक की भी रचना की थी। तो कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं मत विलास प्रहसन की रचना किसने की? महेंद्र वर्मन प्रथम ने। ठीक है, ध्यान में रखने वाली बात है, इसलिए हमने आपको बताई है। और देखिएगा पल्लव चालुक्य संघर्ष का द्वितीय चरण। अब क्या होता है कि पल्लवों के विरुद्ध अपनी प्रारंभिक सफलताओं से उत्साहित होकर पुलकेशिन सेकंड ने पुनः कांची पर आक्रमण करने की योजना बनाई। इसका तात्कालीन कारण संभवतः ये था कि चालुक्यों के सामंत बाणों को पल्लवों ने अपनी ओर मिला लिया था, ठीक है। चालुक्यों के संबंध थे बाण, उनको पल्लव है वो अपनी ओर मिला लेते हैं। तो आप पता ही है आपको चालुक्य कौन से कमजोर थे, वो भी उकसाते हैं और लड़ाई करने के लिए आ जाते हैं वापस। अब क्या होता है कि पुलकेशिन है वो इस बात को सहन नहीं कर पाता है और सर्वप्रथम वह बाणों पर आक्रमण करके उनकी शक्ति को विनाश कर देता है और यहीं से चालुक्य पल्लव संघर्ष का द्वितीय चरण प्रारंभ होता है और पुलकेशिन की सेना ने पुनः पल्लव राज्य में प्रवेश किया तथा वह कांची के निकट जा पहुंचा। इस समय पल्लव वंश का शासक महेंद्र वर्मन का पुत्र नरसिंहवर्मन प्रथम महामल्ल राज्य कर रहा था। अब जो महेंद्र वर्मन प्रथम है ये भी एक शक्तिशाली राजा था। पल्लव नरेश को इस संघर्ष में लंका के राजकुमार मानवर्मन से सहायता मिली और अब क्या होता है कि ये, ये जो लड़ाई होती है इसमें पुलकेशिन सेकंड हार जाता है और कई विद्वान तो ऐसा बोलते हैं कि भाई वो युद्ध में मारा जाता है, कई बोलते हैं अपनी राजधानी वापस चला जाता है, ठीक है। तो बात यह है कि जो नर्स ये आपका पल्लव चालुक्य संघर्ष हुआ था ये 200 वर्षों तक चलता है। कभी चालुक्य हारते हैं, कभी पल्लव हारते हैं, ठीक है। अब देखिएगा जो नरसिंहवर्मन प्रथम है इसके बारे में भी हम आपको कुछ महत्वपूर्ण बात बताएंगे। इसने क्या है पुलकेशिन सेकंड पे विजय हासिल कर ली, अर्थात उसकी राजधानी को भी इसने जीता था और वातापी कोंड की उपाधि धारण इसने की थी। वातापी कोंड अर्थात वातापी को जीतने वाला। और जो चीनी यात्री वेनसांग है ये छह सौ इकतालीस ईस्वी में हर्षवर्धन और आपका चालुक्य शासक पुलकेशिन सेकंड और आपका ये है नरसिंहवर्मन प्रथम जो पल्लव शासक है, इनके राज दरबार में आता है। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं तो नरसिंहवर्मन प्रथम, हर्षवर्धन और चालु पुलकेशिन सेकंड के काल में चीनी यात्री वेनसांग आता है, ठीक है। और जो नरसिंहवर्मन प्रथम है इसने महाबलीपुरम शहर जिसको मामल्लपुरम भी कहा गया है इसकी स्थापना की थी और इसने प्रसिद्ध अखंड रोक कट मंदिरों की स्थापना की, अर्थात एकल पत्थर से बने हुए गुंबद वाले मंदिरों की इसने स्थापना की थी और इसने सिलोन में नौसैनिक अभियानों को भी भेजा था, ठीक है। तो ये नरसिंहवर्मन प्रथम के बारे में इम्पोर्टेंट सूचना थी जो मैंने आपको बताई है। और बात यह है कि जो ये आपका पुलकेशिन सेकंड है ये है एक बहुत ही महत्वपूर्ण शासक था और इसके काल में इसके काल में ही ये आपका पल्लव चालुक्य संघर्ष है ये है स्टार्ट होता है। और ये बादामी के चालुक्यों का चौथा शासक था जो सबसे शक्तिशाली शासक था बादामी के चालुक्यों का, ठीक है। तो और दूसरी बात यह है कि इसने श्री पृथ्वी वल्लभ सत्याश्रय की उपाधि और परमेश्वर की और दक्षिणापथेश्वर की उपाधियां भी इसने धारण की थी, ठीक है। तो देखिएगा वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और यहाँ पर पुलकेशिन सेकंड के बारे में हमने आपको सब बातें बताई और ये हमारा लास्ट वीडियो था जो पुलकेशिन सेकंड का था। तीन चार वीडियो हमने पुलकेशिन सेकंड पे बनाए हैं, आप सब वीडियोज को देख।